Namaskaram, मैं हूं योगी नित्य। मैंने वात पित्त कफ के ऊपर बहुत सारे कार्यक्रम बनाए, बताया कि वात पित्त क्या होता है, कैसे इसको आपने जांचना है। अब हम चर्चा को थोड़ा आगे बढ़ा लेते हैं। मैं आपको आज बताऊंगा कि वात पित्त कफ को बढ़ाने के पीछे किन किन चीज़ों का हाथ होता है। तो आज हम बात करेंगे पित्त को कौन कौन सी चीज़ें बढ़ाती हैं। अगर किसी व्यक्ति का पित्त यानी हीट बढ़ी हुई है बॉडी में, तो गर्मी पड़ी हुई है liver में, या यूं कह सकते हैं कि गर्मी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं, तो उस स्थिति में क्या क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की बॉडी के अंदर पित्त कम है, बाइल कमज़ोर है, उस व्यक्ति को फिर वो इसका मतलब वो ज़्यादा देनी पड़ेंगी, वही चीज़ें थोड़ी लेनी चाहिए। तो इस चीज़ों को समझ लेना कि कोई भी व्यक्ति ये कहे कि ये हर चीज़ हर दिन चीज़ें खाने को मना करते हैं, तो ऐसा नहीं है। हमें अपनी प्रकृति पहचाननी है और अपनी प्रकृति के हिसाब से खाना है, तो हम ज़्यादा खुश रह पाएंगे। अगर हम अपनी प्रकृति से विरुद्ध खाएंगे तो फिर छोटी छोटी तकलीफ़ें आएंगी और फिर वो तकलीफ़ें जब हमसे हैंडल नहीं होंगी तो फिर वो कहीं ना कहीं बढ़ती हैं। तो पित्त को समझ लो, पित्त बॉडी में liver के अंदर जो liver एक रस बनाता है फैट्स को पचाने के लिए, वो पित्ते में जाके, पित्ताशय में जाके स्टोर होता है, जिसकी वजह से हमारे मोशन का कलर पीले रंग का हो जाता है, जो कि फैट्स को तोड़ता है। वो एक तेजाबी सा एक लिक्विड है, उसको पित्त बोलते हैं। तो वो पित्त जो है उसको हम आयुर्वेद में बोल देते हैं गर्मी, अग्नि। तो जिसकी बॉडी में अग्नि बढ़ी हुई है उसके पैर जलेंगे, उसके होंठ सूखेंगे, होंठ ड्राई होंगे, उसको acidity ज़्यादा रहेगी, उसको जल्दी रैशेज हो जाएंगे बॉडी में लाल लाल, उसकी आंखें लाल रहेंगी। हालांकि ये सारे साइंस हों ऐसा नहीं है, पर इनमें से कोई ना कोई साइन ज़रूर होता है। उसके liver में गर्मी पड़ जाएगी, उसको भूख लगनी बंद हो जाएगी। पहले शुरू शुरू में भूख ज़्यादा लगती है ओवर, फिर बिल्कुल बंद हो जाती है। ये सारे पित्त के साइंस हैं, gala sukhna आदि। तो इसमें ही आगे जाके पीलिया है, इसी में आगे जाके फिर गर्मी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, ब्लीडिंग होना, ओवर ब्लीडिंग होना। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को अवॉइड किया जा सकता है अगर हम अपनी डाइट को थोड़ा चेंज कर लें। तो कौन सी चीज़ें मना है, मैं आपको कोई भी रटी हुई चीज़ें नहीं बताऊंगा कि आप चीज़ें गिनते रहो सारी ज़िंदगी कि क्या मना किया था क्या मना किया था। मैं तीन चीज़ें पहले बताऊंगा, उसी के अकॉर्डिंगली फिर कुछ एग्जाम्पल्स दे दूंगा, आपको समझ आ जाएगी। तीन चीज़ें कौन सी मना होती हैं पित्त के लिए जो नुकसानदायक हैं, जो कि मना है, जो कि पित्त को बढ़ाती हैं। और तो वो हैं गर्म चीज़ें, और दूसरी है तीखी चीज़ें और खट्टी चीज़ें। गरम, तीखी और खट्टी। गरम का मतलब क्या हो गया? गरम का मतलब हो गया गरम जो तासीर में गरम होंगी। जैसे आप कोई भी मसाले ले लो, मसालों में ज़्यादातर मसाले गरम होते हैं। मोटी इलायची गरम है, हाँ, और हींग गरम है, ऐसे काली मिर्च गरम है, लाल मिर्च गरम है। जितनी भी तीखी हैं जुबान को लगती हैं, एकदम तीखापन ऐड करती हैं, फ्लेवर देती हैं, तो वो सारी गरम है। तो इनको आप कम से ही कम लें अगर पित्त बढ़ता है तो।
आप इसके अलावा गर्म चीज़ों में देखें तो फल कई गर्म होते हैं, पाइनएप्पल गर्म होता है या कीवी बहुत गर्म होती है। और ऐसे एग्जांपल्स लेता जाऊं तो सूखे ड्राई फ्रूट गर्म होते हैं, भिगो के ले लो तो थोड़े तार हो जाते, ठंडे हो जाते हैं, लेकिन सूखे गर्म हैं। इसी तरह गर्म चीज़ों में पान मसाला, ये जो बहुत ज़्यादा तंबाकू, चाय, कॉफ़ी, ये सब गर्म है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि पित्त को ये बढ़ाएंगी ही बढ़ाएंगी, क्योंकि उनमें ऑलरेडी चीज़ों में गर्मी ज़्यादा है। फिर तीखी चीज़ें, तीखी चीज़ों का मतलब होता है जैसे अदरक है, जुबान पे रखा तीखा है। और इसी तरह कितनी चीज़ें तीखी हैं, हींग भी तीखी है, हींग की बात मैंने पहले भी करी। तो तीखी चीज़ कोई भी होगी वो आपका थोड़ा बहुत पित्त बढ़ाएगी बढ़ाएगी। तीखी चीज़ों को थोड़ा अवॉइड करें, तीखी धूप ना लें, तीखी कोई भी चीज़ ना लें। तो आप धूप में भी घूमते रहेंगे, कई लोग गर्मी में सिर खुला रख के घूमते हैं तो उनका भी पित्त बढ़ जाता है। तीखी चीज़ें कम लें, अदरक मना नहीं है पित्त में, लेकिन बहुत कम लेना है, बहुत कम लेना है। फिर आप कहेंगे जी जो तीखी चीज़ों में और क्या है, तीखा स्वभाव, क्रोध में ज़्यादा रहना, तीखे रंग के कपड़े पहनना, तीखी जो भी तीखी चीज़ें होंगी वो पित्त में थोड़ी कम सूट करती हैं। इसके अलावा आपको तीसरी जो है खट्टी चीज़, खट्टी चीज़ों का परहेज करना है। खट्टी चीज़ों में आंवला नींबू छोड़ के, आंवला और नींबू थोड़े सौम्य हैं, थोड़े सरल स्वभाव के हैं, खट्टे जरूर हैं लेकिन सरल हैं। लेकिन जैसे खट्टी दही होगी, बहुत ज़्यादा दही खट्टी है, सादी दही है, मीठी है तो चल जाएगी, लेकिन खट्टी दही नुकसान करेगी, पित्त बढ़ाएगी। खट्टा खट्टी छाछ, खट्टी इमली ज़्यादा एक्सेस में खाई जा रही, लिमिट नहीं ध्यान दे रहे, या खट्टे में और कितनी चटपटी चटनियाँ बन जाती हैं, तिखी तिखी मिर्चें डाल के खट्टी कोई ऐसी चाट बना ली, ऐसा कुछ कर लिया, ये सारी तिखी चीज़ें, खट्टी चीज़ें और गर्म चीज़ें सब मना होती हैं। इसके अलावा भारी फूड नहीं लेना होता पित्त के लिए, एक्सेस में ओवर नहीं खाना और ज़्यादा भूखे भी नहीं रहना होता। ये सारी चीज़ें नुकसानदायक हैं। बाकी इससे उल्टा जो कर दोगे वो सारा ठीक है। अब कहने को तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं फिर एक वीडियो बना करके वो आपको सारी एक लिस्ट दे दूंगा कि ये पित्त वाली चीज़ें हैं। अभी मेरे पूरे माइंड में नहीं आ रही हैं, लेकिन मैं पूरी इसके ऊपर वीडियो बना के फिर एक, एक सभी चीज़ों की तस्वीरें आपको दिखा दूंगा। ये पित्त वाली चीज़ें हो गई। फिर अगली वीडियो में मैं आपको बता दूंगा वात वाली, फिर इसी तरह कफ वाली, फिर इसी तरह इनका जो जो चीज़ें इसमें खानी है वो वाली एक एक, एक वीडियो बता दूंगा। तो उससे छः वीडियो से आपको पूरा एकदम क्लियर हो जाएगा कि हमने क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, किन चीज़ों को थोड़ा कम लेना है ताकि प्रॉब्लम को हम प्रॉब्लम से बाहर आ सकें, और किन चीज़ों को हमने ज़्यादा खाना है। तो अपनी प्रकृति का खाइए और खुश रहिए। आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।